Rk point. तो आज हम बात करेंगे कि, कि आपकी vaccancy जो है जो इस मंथ में कितनी, कहाँ और कब और किस पोस्ट पे निकली है, तो वो सारी vaccancy के बारे में हम आपको वन बाय वन बताएँगे। उससे पहले आपसे छोटू सा रिक्वेस्ट, चैनल पर नए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी वाले छोटे से बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, पुराने हैं तो बस लाइक एंड शेयर कीजिए। पहली vaccancy है आपकी यूपी से है। अगर आप यूपी है, अगर आपने एनएचएम का कोर्स कर रखा है, नर्सिंग वाला बीएससी नर्सिंग कोर्स किया है, तो आपके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। ये आप सीटें वीडियो पॉज करो, टोटल vaccancy कितनी है तो वो मैं बता दूं, 2445 यानी कि 2445 vaccancy है स्टाफ नर्स का। इसका 20 तारीख से यानी कि आपका परसों से 20 तारीख से आवेदन स्टार्ट हो चुका है और 9 नवंबर तक इसकी एप्लीकेशन डेट है। इसमें कोई फी चार्जेस वगैरह आपको पे नहीं करने पड़ेंगे। आपको यहाँ पे ये है कि आपको कौन सा diploma in the general nursery nursing and midway, और आपने अगर नर्सिंग का कोर्स किया है तो बस आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आपको पैसे भी अच्छे खासे, सैलरी भी अच्छी खासी मिलेगी। तो आपका सिलेक्शन प्रोसेसर कब क्या कैसे होगा वो भी बता। Before applying candidate should the ensure the field. आप पहले ही क्या कीजिएगा तो ये आप फॉर्म फिलअप कीजिएगा, उसके बाद आपका क्या हो जाएगा तो आपका सब्जेक्ट वेरिफिकेशन, डिटेल्स, डॉक्यूमेंट सब आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, देन उसके बाद आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। तो ये 3 सिटीज में है तो काफ़ी एक अच्छी है। आपको मिनिमम कितना है जनरल के लिए क्वालिफाइंग, इतना कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट भी होगा, 33% जनरल के लिए मार्क्स होना चाहिए, ओबीसी के लिए 30% और एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए आपको 24 जो कि 100 में से है, तो 100 में से 33 नंबर लाना है, कोई बड़ी बात नहीं है, तो काफ़ी है। तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट vaccancy क्या है वो देख। दूसरी vaccancy आपको राजस्थान से है, तो राजस्थान स्टेट इंडस्ट्रियल उद्योग भवन के लिए है, तो ये भी काफ़ी अच्छी पोस्ट है। तो इसमें आपको आप यहाँ पे वीडियो पॉज कर कर या हमारे Telegram channel educational rkpoint पर इसकी पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। इसमें क्या है कि एलिजिबल कैंडिडेट है, अगर आप एलिजिबल है तो पहले तो यहाँ पे आते हैं कौन से कौन से है और कितने पैसे मिलेंगे। तो डिप्टी मैनेजर है, टेक्निकल प्रोग्रामर डेवलपमेंट, इसी तरीके से उनचालीस हज़ार से सैलरी शुरुआत है और लास्टली जूनियर असिस्टेंट है जो कि पंद्रह हज़ार आपको मिलेंगे। फिर यहाँ पे आपको क्या डिप्टी मैनेजर के लिए आपको क्या कितने पैसे यानी कि क्या क्या रहनी चाहिए, sixty percent marks in engineering और इसके साथ साथ एमबीए भी रहना चाहिए। प्रोग्रामर के लिए आप BE BTech MSc in the information technology आप होने चाहिए। असिस्टेंट साइट एनर्जी साइट इंजीनियर के लिए क्या degree of the civil engineering में ओनली 60% से पास होने चाहिए। आपके लिए भरने वाला क्या है तो इसमें लॉ ग्रेजुएट अगर आपने किया है इन समय से देख लीजिएगा, अगर आप किसी को फुल फिल करते हैं तो आप इस फॉर्म को बेशक भर सकते हैं। ये राजस्थान के लिए मैं आपको पहले बता दूं। असिस्टेंट प्रोग्रामिंग के लिए Graduate degree in the computer science यानी कि आपने बीसीए किया है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर के लिए आपको सेकेंडरी यानी कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए, साथ साथ में O of higher level certificate DOEACC से भी होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं जूनियर असिस्टेंट जो कि आप सारे लोग फिलअप कर सकते हैं। A senior secondary of the recognised board of the equivalent examination twelfth pass आप होने चाहिए। तो ये इस तरीके से ये फॉर्म है, ये सारी चीज़ें हैं। इसके लिए भी आपको फॉर्म भरने का डेट मैं आपको बता दूं, सत्रह तारीख से लेकर तेरह नवंबर तक इस फॉर्म भरने का डेट है। और इसमें टोटल जनरल के लिए आपको जनरल के लिए एक हज़ार चार्जेस है, ओबीसी के लिए आपको साढ़े सात सौ और एस सी एस टी के लिए आपको पाँच सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। तो इस तरीके की आपकी फ़ीस वगैरह है और आपके कितने होंगे तो आप देख सकते हैं कि एक सौ अस्सी पार्ट वन पेपर में होंगे और दो सौ सत्तर दूसरे पेपर में, टोटल पाँच सौ पचास नंबर का आपका पेपर होगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप टेलीग्राम विजिट करें। और तीसरी और सबसे बड़ी वैकेंसी आपकी Bank में है। तो Bank में Ibps पीओ की vaccancy है, Ibps पीओ इलेवन की। तो इसमें आपको टोटल अगर फॉर्म फिलअप की बात करें तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस इन सबको साढ़े आठ सौ रुपये देने हैं, बाकी को आपको नीचे देख सकते हैं one seventy five PTC at all देने हैं। इस फॉर्म को बीस तारीख से लेकर दस नवंबर तक आप फिलअप कर सकते हैं। पेमेंट की जो तिथि है। फिर इसका एग्जाम मैं आपको बता दूं तो नवंबर में ही इसके पेपर होंगे, नवंबर दिसंबर इसका आपका टेंटेटिव यानी कि एक होता है ना एक्सपेक्टेड डेट है। इसमें पूछे क्या जाएंगे, इसमें ऑनलाइन तीन तीन फेजेज होते हैं, पहले प्री होते हैं, दूसरे मेंस होते हैं और तीसरा इंटरव्यू होता है। साथ साथ इसके डिस्क्रिप्टिव भी होते हैं। तो ये बात भी याद रखिएगा। इसमें क्या है कि आप अठारह से तीस साल जनरल हो तो भर सकते हो, इसमें कोई भी आप ग्रेजुएशन थर्ड डिवीजन से हो तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। नेक्स्ट चलते कि इसमें एग्जाम कैसे होगा, तो आपको प्री में पूछे जाएंगे आपको इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग। थर्टी फाइव नंबर के आपके मैथ्स पूछे जाते हैं, थर्टी फाइव नंबर के रीजनिंग पूछे जाते हैं और थर्टीन मार्क्स के इंग्लिश पूछे जाते हैं। टोटल वन हंड्रेड का होता है। सबके लिए सेक्शनल बटा होता है बीस बीस मिनट का। फिर आपके आते हैं मेंस एग्जामिनेशन, फोर्टी फाइव मार्क्स के यानी कि सिक्सटी नंबर के रहते हैं आपके रीजनिंग। फिर general awareness, economic, banking forty marks के रहते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज फोर्टी मार्क्स के रहते हैं और डाटा यानी कि मैथ्स, ये भी आपको सोचिए टोटल दो सौ नंबर का पेपर होता है। फिर इंग्लिश एसे और राइटिंग रहते हैं दो प्रकार के, इसमें ट्वेंटी फाइव मार्क्स रहते हैं, ये जो कि आपके लिए इसके लिए आपको थर्टी मिनट्स दिए जाते हैं। उसके बाद अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको मेंस के इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तो I hope कि ये सारी vaccancy आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ही हेल्पफुल होगी। अगर आपको इन सबका चाहिए डिटेल तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को विजिट कर सकते हैं। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching us.